अगर किसी देश ने अपनी अर्थ विवस्था को दुनिया की सबसे तेजी से ग्रो करने वाली अर्थ विवस्थाओं में शामिल किया है तो वो है चाइना 13.6 trillion dollar की economy के साथ चाइना दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था है लेकिन चाइना की ग्रोथ का ये पहिया थोड़ा धीमे होते नजर आ रहा है चाइना की अर्थ विवस्था की ग्रोथ को जहां अमेरिका जैसे बड़े बड़े देश भी नहीं रोक पाए वहीं एक वाइरस ने इसे जटका दे दिया है इस वाइरस का असर जहां चाइना के आम लोगों की जिंदगी पर देखने को मिल रहा है वहीं चाइना की अर्थ विवस्था पर भी इसका काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नमस्कार मैं हूँ भुपेंदर सोनी और आज किस्सा आज तक पर मैं आपको बताऊंगा की करोना वाइरस का असर आखिर चाइना की एकॉनमी और ग्लोबल एकॉनमी पर क्या पड़ रहा है और साथ ही भारत की एकॉनमी के लिए इसके क्या माइने है सबसे पहले बात करते हैं चाइना की चाइना की अर्थविवस्था सबसे जादा निर्भर करती है मैनुफेक्चरिंग पर फिर चाहे वो कार हो, मोबाइल हो, कंजूमर गुड्स हो या फिर कुछ और इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि आपके इर्दगिर्द कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर होगी जिस पर लिखा होगा मेड इन चाइना मैनुफेक्चरिंग के बाद इन चीजों को दूसरे देशों में एक्सपोर्ट किया जाता है यानि अगर ये मैनुफेक्चरिंग रुकती है तो एक्सपोर्ट में भी कमी आएगी और उन देशों में भी नुकसान होगा जहां पर ये चीजे बेची जाती है कोरोना वाइरस की वज़ा से चाइना में जादातर इंडस्टीज बंद कर दी गई है कार बनाने वाली कमपनियों ने अपने प्लांट बंद कर दीए है मोबाइल की प्रोडक्शन भी रुक चुकी है और चाइना में एरपोर्ट खाली हो चुके है कोरोना वाइरस की जहां से शुरुआत हुई उस वहान सिटी की ही बात करें तो यह शहर ओटोमोटिव इंडस्ट्री का हब है जहां गाडियों के पार्ट्स आदी बनाये जाते हैं यही नहीं चाइना की टॉप 10 युनिवर्सिटीज में से दो युनिवर्सिटीज वहान में ही है फॉरण कमपनियों के लिए यह शहर काफी एहम है DHL's Resilience 360 Index की माने तो वहान में 50 प्रतीशत Manufacturing Automotive Industry से जुड़ी है और 25 प्रतीशत Technology से कोरोना वाइरस की वज़ा से चाइना की टॉरिजम इंडस्ट्री पर भी काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नए साल की शुरुआत में जहां ये टूरिस्टों का सीजन होता है वहीं लगभग जादा तर International Airlines ने चाइना के लिए अपनी फ्लाइट्स बंद कर दी है एक रिपोर्ट के मुताबिक चाइना में टूरिस्टों की संख्या में लगभग 55 प्रतीशत की कमी आई है वहीं कंजूमर गुट्स की बात करें तो चाइना में कंजूमर गुट्स पर भी काफी गहरा असर पड़ा है वहीं डूमेस्टिक फूड मार्किट की बात करें तो इस पर भी वाइरस की वज़ा से चाइना में काफी असर पड़ा है अब बात करते हैं चाइना के GDP ग्रोथ रेट की बीजिंग के आंकडों के मताबिक साल 2019 में चाइना का GDP ग्रोथ रेट 6 प्रतीशत रहा था और अमेरिका के साथ पिछले साल ट्रेड वार के बाद इसके अब और बहतर होने की उम्मीद थी लेकिन करोना वाइरस के बाद GDP ग्रोथ रेट 5 प्रतीशत रहने की उम्मीद की जा रही है ग्लोबल कमपनियों की बात करें तो कई ऐसी कमपनिया हैं जो चाइना से सप्लाई पर निर्फर करती हैं एपल को ही लें तो एपल के 800 ग्लोबल सप्लाईर्स हैं जिन में से 290 सप्लाईर्स चाइना में ही हैं दुनिया में बनने वाले टीवीज में से 9 प्रतीशत टीवीज चाइना में ही बनते हैं यूरोप और अमेरिका में कार मेनुफेक्चरिंग इंडस्ट्रीज पहले ही शोटेज होने की बात कह रही है। वहीं हुंडाई की बात करें तो इस कंपनी ने चाइना से आने वाले स्पेर पार्ट्स की कमी के चलते साउथ कोरिया में अपनी प्रोडक्शन बंद कर दी है। यहीं नहीं अमेरिका की सबसे बड़ी कार कंपनी जनरल मोटर्स ने भी आन्शिक तोर पर प्रोडक्शन बंद कर दी है। जापान की बात करें तो चाइना जापान की मशीनरी, कार, ट्रक और टेकनोलोजी का का काफी बड़ा खरीददार रहा है। ऐसे में चाइना में कोरोना वाइरिस से हो रही दिक्कतों के चलते जापान में भी बिजनस और एकॉनमी पर असर पड़ सकता है। अब सबसे एहम सवाल भारत का क्या। Automobile सेक्टर की बात करें तो भारत अपने electronic products, engineering products और chemical आदी चाइना से ही import करता रहा है। लेकिन चाइना में बन रही स्थिती के चलते इनके दाम बनने की उम्मीद की जा रही है। जिससे पहले से ही दिक्कतों में चल रहे Automobile सेक्टर पर और गहरा असर पड़ने की उम्मीद की जा रही है। भारत के tourism पर भी इसका काफी असर देखने को मिल सकता है। क्योंकि 2019 में भारत में आने वाले touristों में से 3.1-2% tourist चाइना से ही थे। चाइना भारत का एक बड़ा trading partner भी है। साल 2019 में भारत के कुल इमपोर्ट में से 14% इमपोर्ट चाइना से किया गया था। वहीं कुल export में से 5% एक्सपोर्ट भी चाइना को ही किया गया था। कोरोना वाइरस से पैदा हुई स्थिती के चलते इंपोर्ट एक्सपोर्ट की फिगर्स में भी कमी आने की आशंका है यही नहीं भारत की डाइमंड इंडस्ट्री को भी इससे काफी नुकसान हो रहा है पैरा सीटा मोल जैसी आम दवाई में यूज होने वाली ड्रग जो चाइना से इंपोर्ट की जाती है उसका दाम भी पिछले दस दिनों में दोगना हो गया है बाकी रही बाद चाइना से आने वाले मोबाईल या टेकनोलोजी की तो इनकी शौटेज भी हो सकती है जिसके चलते इनके दाम बढ़ने की उम्मीद भी की जा सकती है लेकिन भारत के लिए जहां कुछ नुकसान है वही इस थिती का भारत को फाइदा भी मिल सकता है जैसे ग्लोबल बायर सेरेमिक, होम बेर, फैशन और लाइफस्टाइल प्रोडक्ट्स के लिए चीन की जगा अब भारत की और अपना रुक कर सकते हैं और वहीं चाइना की लोकल प्रोडक्शन प्रभावित होने के कारण भारत, कैमिकल, पेट्रोलियम, एग्री कल्चरल, इंजिनीरिंग गुड्स और प्लास्टिक जैसी चीजे चाइना को एक्सपोर्ट भी कर सकता है यही नहीं चाइना में चल रही स्थिती के चलते कच्चे तेल के रेट में कमी आ रही है जिसका फाइदा भारतिय बाजार को मिल सकता है अगर आपको यह किस्सा पसंद आया हो तो इसे लाइक, कॉमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा और जानकारी से भरे ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं हमारा शो किस्सा आज तक